राम राम किसान भाईयो मैं नितिन फिर से हाजिन हूँ आपके अपने चैनल नितिन देओल में किसान भाईयो आज का जो हुमारा टूपिक है ये गेहूं की 4 से लेके 5 उननत किस्मों के बारे में ये वीडियो में आपको बना करके दे रहा हूँ इस वीडियो के अंदर आपको गेहूं की लगभग 4 से लेके 5 वेराइटियों के बारे में संपूर्ण जानकारी देने की कोसिस की जाएगी और इन वेराइटियों में से जिस जिस वेराइटियों का चेन आप में से किसी भी किसान भाई ने किया है उन्हें उसका कैसा उत्पादन देखने को मिला है वो तुरंत ही नीचे जरूर बताएं जिससे की और भी किसान भाई इन किसमों का चेन करके एक अच्छा उत्पाद और यदि किसी भी variety ने किसी भी किस्म ने अच्छा उत्पादन नहीं दिया है, या उसके अंदर रोग जादा लगी है, फंगस जादा लगी है, कीटो का अटेक जादा लगा है, या फिर कोई और समस्या उसके अंदर आई है, तो उन समस्याओं को भी नीचे कमेंट सेक्षिन में बताएं जिससे की सभी किसान भाईयों को एक सही और सांदर जानकारी मिल सके और वो अपने खेत के अंदर एक अच्छी फसल ले सके तो सभी किसान भाईयों को आपको भी मदद करनी है और मुझे भी मदद करनी है तो इन पांच वाराइटियों के बारे म आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ, ये सबसे ज़्यादा अच्छी पैदावार आपको निकाल करके दे सकती हैं, इन पांचों में से किसी भी एक किस्म का यदिया आप चैन करते हैं, तो बहुती सांदार और बंपर पैदावार आपको देखने को मिलेगी, आज की ज ये काफी अच्छी और प्रतलित किस्म हैं, और इस किस्म का जो चैन हैं, ये किसान भाई काफी लंबे समय से कर रहे हैं, इसकी पकने की अवधी की बात करें, तो 120 से लेके 125 दिन के अंदर ये वेराइटी हमारी पक करके तयार हो जाती है, यदि 20 दर की बात करें कि एक एकर के अंदर हमें कितने बीच की आवसकता पड़ती है, तो 40 से लेके 45 किलोग्राम बीच की आवसकता आपको पिरती एकड़ेहां पर पड़ने वाली है, बात करते हैं बात करते हैं कौन-कौन से राजियों में आप इसकी बात करते हैं, तो इसकी बात करते हैं कौन-कौन से रा जेस में कर सकते हैं, गुजरात में कर सकते हैं, बिहार में कर सकते हैं, असम में रख कर सकते हैं, पश्चिम बंगाल में कर सकते हैं और इनके साथ साथ जिन जिन राज्यों के अंदर गेहुं उत्पादे छेत रहें या जिन जिन राज्यों के अंदर गेहुं की पैदवार ली बात करते हैं इसके उत्पादन की तो इसका जो उत्पादन है वो आपको 26 से लेके 28 कुंटल पिरती एकर तक की पैदावार ये विराइटी ये किसम आपको निकाल करके दे सकती है सिचाईयों की बात करें की इसे कितनी सिचाईयों की आवसकता पढ़ती है तो तीन से लेके चार सिचाईयों की आवसकता इस वेराइटी को आपकी पढ़ने वाली है यदि 3 से लेके 4 से चाहिएं आप करते हैं तो ये आपको सांदर पैदवार निकाल करके दे सकते हैं यदि टिल्डिंग की बात की जाए तो एक पोदे से आपको 12 से लेके 13 कले ये गए हूँ आपको निकाल करके दे सकती है सिरी राम सूपर 303 इसकी जो उचाई है वो आपको 88 से लेके 100 सेंटिमेटर के असपास मिलेगी कम लंबाई का पोदा होने की वज़े से ये वेराइटी ये किस्म आपकी नीचे नहीं गिरती है और आपको काफी अच्छी पैदवार निकाल करके दे सकती है एक पोदे से आपको लगबग बारे से लेके 13 कल्ले देखने को मिल जाएंगे इसका जो पोदा होता है ये काफी अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है और इस किस्म का दाना आपको काफी मोटा वे चमकीला नजर आएगा साथी साथ बालियां काफी लंबी वे मोटी किसान वह आपको देखने को मिल जाती है इस गेहों की यदि आप रोटिया खाना चाहेंगे तो रोटियां भी इसके काफी अच्छी और स्वादिष्ट किसान भाईयो रहती है बात करते हैं रोगों की कि रोग इसके अंदर कैसे लगते हैं तो भूरा रत्वा हो जुलसा रोग हो या फिर रश्ट हो ये रोग इस वेराइटी के अंदर आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे इन रोगों के प्रती काफी जादा सेहन से लिए वेराइटी है उत पादन देखा जाएं तो 24 से लेके 28 कुंटल तक की पैदावार ये आपको निकाल करके दे सकते हैं यदि आप अगेती बॉई करते हैं तब आपको ये 28 कुंटल तक की पैदावार निकाल करके देगी और यदि आप इसकी पचेती बॉई करते हैं तो 24 कुंटल तक की पैदावार आपको देखने को मिल जाएगी बात करते हैं इसकी बॉई की बॉई इसकी किन किन राज्यों के अंदर हम कर सकते हैं तो पंजाब में आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, हर्याणा में आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश में आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, मद्धे प्रदेश में आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, बिहार और राजिस्तान में भी आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, वहाँ पर भी आप इसकी बॉआई कर सकते हैं, अच्छी पैदावार यह आप पो निकाल करके देगी, अब बात करते हैं किसान भाई यह अपनी तीसरी वराइटी के बारे में, तीसरी वराइटी है किसान भाई यह हमारी, पूशा जैससवी, HD 32, 26, यह भी बहुत सांदर और अच्छे वराइटी है, इसका चैन भी जिन जिन किसान भाई उने किया है, उन्हें काफी सांदर और अच्छी पैदावार देखने को मिली है, यह किसम आपकी 142 दिन के अंदर प बात करते हैं, कौन-कौन से राजियों में आप इसकी ववाई कर सकते हैं, तो उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मो कस्मीर, असम, हरियाना, उत्तर प्रदेश, गुजरात, बिहार, आधी राजियों में आप इसकी ववाई कर सकते हैं, इसकी हाइट की बात करने, तो 100 cm के आसपास तक इसकी लंबाई आपको देखने को मिल जाती है बालियां इसकी काफी लंबी और सुन्दर और चमकदा किसान भाईयों आपको देखने को मिल जाएंगी उत्पादन की बात करें तो 26 से लेके 28 कुंटल पिरती एकर तक की पैदावार इस किसम ने किसान भाईयों को निकाल करके दी है पीला रत्पा हो काला रत्पा हो ये रोग इसके अंदर बहुत ही कम देखने को मिलेंगे करनाल बंट भी इसके अंदर काफी कम आपको देखने को मिल जाएगा यानि की रोगों के प्रती काफी जादे सेहनसिल होने वारी ये किसम आपके लिए है सिच्चाईयों की बात करूं तो 3 से लेके 4 सिच्चाईयों की आवसकता इस वराइटी को आपकी पढ़ने वाली चोथी किसमे किसान भाईयों हमारी करन नरिंदर डी बी डवलू दो सो बाईस ये भी एक सांदार और अच्छी वराइटी है किसान भाईयों यदि बीज की मात्रा की बात करूं तो 40 से लेके 50 किलोग्राम पिर्ती एकर तक बीज की आवसकता इस वराइटी के आपको पढ़ने वाली है पकने की अब धी देखी जाए तो 140 से लेके 142 दिन के अंदर ये वराइटी ये किसम आपकी पक करके तयार हो जाती है बुआई के सही समय की बात की जाए तो 25 अक्टूबर से लेकर के 25 नुवंबर तक यदि आप इसकी बुआई करते हैं तो बिल्कुल सही और सटीक समय ये आपकी गेहूं की बुआई के लिए रहता है सिचाईयों की बात करें तो तीन से लेकर चार सिचाईयों का हो सकता आपकी इस वराइटी को भी खिस्तन भाईयों पढ़ जाती है बालियां बालियां इसकी लंबी और अधिक दानों वाली होती है और काफी चमकदार भी ये भी आपको देखने को मिलेंगी जिसकी वज़े से इसकी जो पैदावार है वो काफी ज़ादा बढ़ जाती है उत्पादन देखा जाए तो लगभग ये आपको 26 से लेके 30 कुंटल तक की पैदावार निकाल करके दे सकती है यदि आपने सही समय पर इसकी वाई कर दी है तो ये आपको 28 से लेके 30 कुंटल तक की पैदावार निकाल करके दे सकती है बीमारी बहुत कम रोग इसके अंदर आपको देखने को भी लेंगे रोग पित्रोदर चमता जो है वो इस वराइटी के अंदर काफी ज़ादा आपको देखने को मिलेगी रोगों के प्रती काफी ज़ादा सेहनसिल ये वराइटी क कि हमारी पांच्वी किसम कौन सी है तो हमारी पांच्वी किसम है किसान भाईयो एचडी उन्तिस सर्षड एचडी उन्तिस सर्षड किसान भाईयों के लिए काफी लंबे समय से बिलकुल लोक परिया बनी हुई है काफी पसंदिता किसम किसान भाईयों के ये रह रही है काफी बेसमय से बीज की मात्रा की बात करूँ तो HD 29-67 का जो आपको बीज लेना है वो आपको लगबक किसामवरियो 40 से लेके 50 किलोग्राम पिरती एकड़ के हिसाब से ही लेना है पकने की अब धी देखी जाए तो 135 से लेके 140 दिन के अंदर ये किसम हमारी पक करके तयार हो जाती है इसकी बौई भी आप 25 अक्टूबर से लेकर के पूरे नवोंबर ये आप करेंगे तो अच्छी पैदवार ये भी आपको निकाल करके देगी सिचाईों की बात करने हैं कि कितनी सिचाईों का आऊ सकता तो 3 से लेकर 4 सिचाईों का आऊ सकता आपकी Hड 29 सरसठ को भी पढ़ जाती है बाल या इसकी भी काफी अच्छी वो सांदार आपको देखने को मिल जाती हैं उत्पादन देखा जाए तो 26 से लेके 28 कुंटल पिरती एकर तक की पैदवार इस किसन ने भी किसान भाईयों को कई बार बहुत बार निकाल करके दी है और किसान भाईयों की काफी चहेती वेराइटी ये रह रही है बिमारी किसान भाईयों इसके अंदर लगती हैं एसा नहीं है कि बिल्कुल बिमारी नहीं लगेंगी एक-दो रोग इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे तो उन रोगों के लिए आपको इसके अंदर इस प्रे भी करने पड़ सकते हैं तो तिल्डिंग की बात की जाएं कि जितनी पैदावार जितना उत्पादन मैंने आपको बताया है यदि इतना ही उत्पादन आपको चाहिए तो आपको अपने खेट के अंदर जो बीज आप डाल रहे हैं बीज को उपचारित करने के बाद ही डाले